जिसका डर था आखिरकार वही हुआ। आमिर खान की फिल्म Laalsinghchaddha को लेकर जो बड़ी रिपोर्ट सामने आ रही है, जो बेहद सामने आ चुकी है, जिसे जानकर हैरान होंगे और यह रिपोर्ट कुछ हटकर होने वाला है। आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक जरूर कर लें। पहले फैक्ट की बात करें तो अक्षय कुमार की फिल्म 11 अगस्त रक्षाबंधन को रिलीज हो रही है और बेशक ही 11 अगस्त के दिन आमिर खान की फिल्म laalsinghchaddha भी रिलीज हो रही है। तो इन दोनों मूवी के बीच एक बहुत बड़ा क्लेश होगा। बहुत बड़े इफेक्ट की बात तो यह है कि जहां तक दोनों मूवी पर कुछ ना कुछ प्रभाव तो जरूर पड़ेगा, मगर सबसे बड़ा प्रभाव जो पड़ने वाला है वह laalsinghchaddha को लेकर। और ये इसीलिए बोल रही हूँ कि इसके पीछे का जो कारण मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर दूँ। इसकी जो Ticket Booking की रिपोर्ट सामने आई है बेहद हैरान कर देने वाली है और बेशक ही इसकी Occupancy Report जो सामने आई है वो भी हैरान कर देने वाली बात है। आप लोग को बता दूं, मुंबई में सिर्फ 11% Occupancy Report देखने को मिल रही है। वहीं एनसीआर में आप लोग को बता दूं कि 12%, पुणे में 9%, बेंगलुरु में 7% और हैदराबाद में 23%। हैदराबाद में सबसे ज़्यादा देखने को मिल रही है इसकी Occupancy Report, वो भी 23%। जी हाँ, बात की जाए कोलकाता में तो 7%, अहमदाबाद में 9%। इसी तरह 9, 7, 9, 10 के बीच में ज़्यादातर Occupancy Report देखने को मिल रही है। कुछ जगहों पर जहां तक 20 से 25% Occupancy Report देखने को मिल रही है laalsinghchaddha को लेकर, जो बेहद हैरान कर देने वाली बात है। वह इसके Ticket Booking को लेकर जो आंकड़े लगाए थे आखिरकार जितना होने चाहिए थे वह उतने नहीं हो पा रहे हैं। बट इसकी डायरेक्ट Ticket Booking अब देखते हैं कितनी हो पाती है। जो लोग सिनेमा हॉल में जाते हैं, डायरेक्ट Ticket Booking कराते हैं, वो कितना हो पाते हैं। इसके आगे जो रिपोर्ट आने वाली है वह भी आप लोगों को बताते हैं। जो Occupancy Report अभी बता रही हूँ, जो हैरान कर देने वाली बात है। पहले दिन की Occupancy Report जो देखने को मिल रही है 10%, 6%, 9%, 11%। तो आप लोग क्या कहना चाहेंगे इस पर, यह फिल्म फ्लॉप होगी या हिट होगी? इसके ऊपर अपना अपना ओपिनियंस जरूर दें। साथ में वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कौन-कौन फैंस इस मूवी को देखने जा रहे हैं इस पर अपना ओपिनियन जरूर देकर जाएं। Bureau report, INSTARINDIA.